नमस्कार, स्वागत है आपका Public Vaani पर और आज के अखबारों का विश्लेषण लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूं। आज के अखबारों के पहले पन्ने पर कौन सी खबरें हैं, द हिंदू अखबार के एडिटोरियल पन्ने पर क्या है और अंतर्राष्ट्रीय पन्ने पर क्या है, हम ये भी जानेंगे और ये भी आपको बताएंगे कि आखिर किन पत्रकारों की जासूसी हुई है और ये जासूसी किसने कराया है, आखिर भारत के चालीस पत्रकारों की फोन टैपिंग किसने कराया है, बताएंगे ये सब आज के अखबारों के पन्नों से। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
चलिए आज के अखबारों का विश्लेषण शुरू करते हैं दैनिक जागरण अखबार के पन्ने से। दैनिक जागरण का शीर्षक है, संसद में सरकार हर मुद्दे पर चर्चा को तैयार, मोदी मानसून सत्र आज से, सत्र से पहले पी एम ने सभी राजनीतिक दलों के साथ की बैठक, तैंतीस दलों के चालीस प्रमुख नेताओं ने लिया हिस्सा, विपक्ष ने भी सरकार को घेरने के लिए कसी कमर। आज से संसद का मानसून सत्र तैयार हो, हो रहा है और इसमें जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह बयान है कि वो हर मुद्दे पर चर्चा कराने के लिए तैयार है और विपक्ष जो है खास करके वो कोरोना और तमाम मसलों पर सरकार को घेरने के लिए जो है वो तैयार है। अगली खबर दैनिक जागरण पर है, मुंबई पर टूटा बारिश का कहर, तीस की मौत, आफत की बारिश, चेंबूर में भूस्खलन के चलते छोटी पहाड़ी पर बने घरों तक घरों पर तड़के दीवारें गिरने से उन्नीस लोगों की गई जान। एक महीने के भीतर महानगर ने, ने पांच बार गरज के साथ तूफान का किया सामना। मुंबई के चेंबूर में जो है भूस्खलन यानी लैंडस्लाइड से जो है तीस लोगों की मौत हो गई है। प्रधानमंत्री ने भी इस पर दुख प्रकट किया है। अगली खबर जो दैनिक जागरण के पन्ने पर है वो है अफगानिस्तान ने पाक से राजदूत को वापस बुलाया। जो राजदूत थे वहां पर अफगानिस्तान के पाकिस्तान में, उनको जो है पाकिस्तान ने बुला लिया है। राजदूत अलीखीत की बेटी अगवा कर यातनाएं देने के बाद उठाया गया ये कदम उठाया गया है। अफगान सरकार ने इस्लामाबाद से सभी राजनीतिकों राजनयिकों को भी जो है वो बुला लिया है। अगली खबर जो है दैनिक जागरण के पहले पन्ने पर वो है विरोध दरकिनार, सिद्धू ही बने पंजाब कांग्रेस के सरदार। संगत सिंह लिजवा, सुखविंदर सिंह हैनी, पवन गोयल और नागरा बने कार्यकारी अध्यक्ष। तो चार कार्यकारी अध्यक्ष के साथ जो है सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। सुनील जाखड़ पहले अध्यक्ष हुआ करते थे, उनकी अब छुट्टी कर दी गई है। कांग्रेस हाईकमान जो है हर वर्ग को यहाँ पर प्रतिनिधित्व देने की कोशिश जो है उन्होंने किया है, क्योंकि अगली साल जो है वहां पर चुनाव है पंजाब में। अगली खबर जो और भी महत्वपूर्ण खबर है दैनिक जागरण के पहले पहने पर वो है न्यूज क्लिक पोर्टल के विदेशी निवेश में मिला ची, चीन कनेक्शन। दैनिक जागरण ने ये ई डी के सूत्रों से ये कहा है कि चीनी कनेक्शन जो है वो मिला है। न्यूज़ क्लिक जो वेब पोर्टल है, यूट्यूब चैनल है, जिन पर अभी अभिसार शर्मा भी शो लेकर आते हैं, उन पर जो है चीनी कनेक्शन का जो है लिंक मिला है। दरअसल ई डी जो है उनके खिलाफ जांच कर रही थी और media portal P P K news click studio private limited के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग की जांच में प्रवर्तन निदेशालय ने कहा है कि कंपनी ने न्यूज मीडिया कंपनियों के लिए प्रत्यक्ष विदेशी निवेश मानकों का उल्लंघन कर शेयरों की कृत्रिम तरीके से कीमत बढ़ाकर नौ दशमलव पाँच नौ करोड़ रुपए का विदेशी निवेश हासिल किया है, ऐसा जो है दावा कर रही है, ऐसा ई डी ने कहा है। दरअसल कि विदेशी निवेश के जो मानक हैं, जो स्टैंडर्ड हैं, उनका पालन नहीं किया है। लेकिन दैनिक जागरण ने इसमें और जोड़ा है कि उन्होंने ई डी सूत्रों के हवाले से उन्हें ये पता चला है कि वहाँ के जो मुख्य निवेशक नेविले रायसिंघम जो है न्यूज़ क्लिक में उन्होंने जो है इन्वेस्ट किया और जिनका कि वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना से जिनका संपर्क है, जो अट्ठाईस दशमलव चार छः करोड़ रुपए जो है इनके जरिए न्यूज़ क्लिक पोर्टल ने अर्जित किए। अब चलते हैं अगले अखबार की तरफ। अगला अखबार है हमारे सामने हिंदुस्तान। हिंदुस्तान ने लिखा है आज महंगाई और कोरोना कोरोना और किसानों के मुद्दे पर सरकार को घेरे घेरने की रणनीति, मानसून सत्र में बरसेगा विपक्ष, सरकार भी तैयार। मानसून सत्र जो आज से शुरू हो रहा है उसी पर ये खबर है। अगली खबर है छोटे से हेडिंग में, जिस पर हम अगले अखबारों पर हम इस पर विस्तार से बात करेंगे। सरकार ने फोन हैकिंग के आरोपों को नकारा। दिल्ली को जोरदार बारिश का इंतजार, मुंबई में तीस मरे। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में इस साल का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट नहीं। सिद्धू को पंजाब कांग्रेस की कमान, ये खबर भी हिंदुस्तान के पहले पन्ने पर है। देशमुख के घर ई डी की छापेमारी, इन्फॉर्मेंस इन्फॉर्मेंस डायरेक्टरेट की जो है वो छापेमारी भी जो लगातार उन पर चल रही है। सुखद दिल्ली में रविवार को कोरोना से एक भी मौत नहीं। दिल्ली में जो है कोरोना से रविवार को एक भी मौत नहीं हुआ, ये एक अच्छी न्यूज़ है। तो चलिए अब हम अगले अखबार की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ हम आपको बताएंगे कि आखिर ये फ़ोन हैकिंग से जुड़ा मामला क्या है और किन पत्रकारों का जो है फ़ोन हैकिंग हुआ है। देशमुख के ठिकानों पर छापे, ये दैनिक भास्कर के जो अखबार हैं उनकी महाराष्ट्र एडिशन की पर सबसे पहले हेडिंग है। सिद्धू पंजाब कांग्रेस के सरदार बने हैं, ये दैनिक भास्कर में भी खबर है। नियुक्ति के क्या मायने हैं उन्होंने बताया है। दैनिक भास्कर ने राज्य में फरवरी या मार्च दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में सिद्धू को बहुत कम समय में खुद को साबित करके दिखाना होगा। सिद्धू को राज्य के विधायकों और सांसदों को विरोध का सामना करना पड़ सकता है, ऐसे में उनकी राह कठिन होगी। सिद्धू को अमरिंदर की शर्त के मुताबिक सार्वजनिक माफी मांगनी होगी। पार्टी के प्रदेश प्रभारी हरीश रावत से मुलाकात में कैप्टन ने शर्त रखी थी, वे उन सभी से मुलाकात करेंगे जब सिद्धू और संगठन पर उंगली उठाने वाले बयानों के लिए सार्वजनिक माफी लेंगे। तो ये सारी जो चुनौतियां हैं सिद्धू के लिए होने वाली आने वाले कुछ समय में। मानसून सत्र जो है आज से शुरू होने वाला ही है, जिसमें कि नए मंत्रियों की एक तरह से परीक्षा होगी। सत्रह नए विधेयक जो है सरकार ला सकती है इसमें, और देखते हैं कि सरकार इसमें कितना पास करवा करवा पाती है। दैनिक भास्कर की खबरें हैं। सर्वदलीय बैठक हुई है जिनमें तैंतीस दलों के प्रतिनिधि जो मौजूद रहे हैं मौजूद रहे। दूस, दूसरा जो पन्ना है दैनिक भास्कर का, उस पन्ने पर आखिर जो आ, क्या खबर है वो जरूरी है, जिसमें कि पेगासस की परतें खुलने लगी, लोगों की जासूसी करा रही दुनिया भर की सरकारें। जैसे हमने आपको शुरू में बताया था कि भारत में जो है चालीस पत्रकारों का जासूसी हुआ। भारत में जासूसी पहली लिस्ट में चालीस पत्रकार, तीन विपक्षी नेता, दो मंत्री, एक जज। दरअसल दुनिया भर के कई मीडिया संस्थानों ने, दस देशों के मीडिया संस्थानों ने मिलकर जो है एक खुलासा किया है कि इजराइल की एक कंपनी है एन एस ओ, उसकी जो एक स्पाईवेयर है पे, पेगासस के जरिए जो है दुनिया भर की जो सरकारों सरकारों ने पत्रकारों, जजों, वकीलों, कारोबारियों, सामाजिक कार्यकर्ताओं का जो है जासूसी कराया है, जिनमें कि भारत के भी चालीस पत्रकारों के जो नाम हैं वो सामने आ रहे हैं। तीन विपक्ष तीन मुख्य विपक्षी पार्टी के नेताओं का, का भी जो है इस रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है सरकार की तरफ की सरकार ने जो है वो उन लोगों की जासूसी करवाया है। दो मंत्री जो खुद मोदी सरकार के मंत्री हैं उन पर भी जासूसी कराया गया है, ऐसा इन मीडिया रिपोर्टों का दावा है।
भारत में जो है the wire ने इस पर रिपोर्ट किया है और इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत के कई जो मीडिया संस्थान है उनके पत्रकारों को इसमें उनकी जासूसी कराई गई। Hindustan Times, India Today, Network अठारह, the Hindu और इंडियन एक्सप्रेस के प्रमुख पत्रकारों की इसमें जो है जासूसी की गई है। वाशिंगटन पोस्ट ने दावा किया कि भारत में हिंदुस्तान टाइम्स के शिशिर गुप्ता, the wire के सिद्धार्थ वरदराजन की भी जो, जो है इसमें जासूसी की गई है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर थी कल के लिए जो आज के अखबारों के पहले पन्ने पर है। इंडियन एक्स the Hindu में भी ये खबर जो है छपी है, जो अंदर के पन्नों पे है, हम उस पर भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, चलते हैं हिंदू अखबार की तरफ। द हिंदू की जो आज हेडिंग है वो है government ready to discuss all issues in a constructive manner, Modi Congress Trinamool oppose proposals on P M meeting P M meetings on Covid outside house. सरकार जो है वो तमाम तरह के मुद्दों पर जो है बहस कराने के लिए तैयार है। प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान को द हिंदू ने छापा है, लेकिन कांग्रेस तृणमूल जो है उन्होंने प्रधानमंत्री के उस प्रपोजल को जो है नकारा है, विरोध किया है, जिसमें कहा गया था कि कोविड पर जो बहस है वो हाउस के बाहर हम लोग बात कर लेंगे, जिस पर इन लोगों ने जो है विरोध किया है। अगली खबर जो है वो है महाराष्ट्र के जो महाराष्ट्र में जो चेंबूर में कल एक दुखद घटना हुई है, जिसमें कि लैंडस्लाइड में इकतीस लोगों की यहाँ पर जाने गई है, इनके बारे में ये खबर है। Thirty one killed as rain triggers mayhem in Mumbai. अगली खबर जो द हिंदू के पन्ने पर है वो है Navjot Sidhu appointed Punjab Congress chief, Sonia decisions despite pushback. Navjot Singh Sidhu को चार कार्यकारी अध्यक्षों के साथ जो वहाँ का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, ये खबर है। दरअसल अब जो माना जा रहा है कि पंजाब में कप्तान अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच जो विवाद था वो अब सुलह हो गई है। अगली खबर जो है pre Bakrid easing draws flak in Kerala. Kerala में जो है वहाँ की सरकार ने बकरीद से पहले जो है कुछ खुदरा बाजार में जो है कुछ छूट दी है, कुछ ढील दिया है ताकि वहाँ के लोग जो है खरीदारी कर सकें। अगली जो खबर है द हिंदू के पहले पन्ने पर वो है after U P Delhi calls off Kanwar Yatra. Uttar Pradesh ने जो सुप्रीम कोर्ट के स्वतः संज्ञान के बाद कांवड़ यात्रा को कैंसिल किया था, अब दिल्ली ने भी ऐसा कर लिया है। एक रिपोर्ट यहाँ बताया गया है, mid day meals leaves long lasting impact study. ये बता रहा है, ये रिपोर्ट की एक स्टडी ने दावा किया है कि मिड डे मील्स जो बच्ची ले रही हैं उनको ज़्यादा फायदा है कंपेरिजन टू जो नहीं ले रही हैं। तो ये द हिंदू अखबार के पहले पन्ने की खबर थी। हम उस खबर की तरफ बढ़ते हैं जो इसके इनके अंदर के पन्ने पर है, Pegasus spyware used to snoop on journalist surveillance by victim phones. इनमें बताया गया है कि कैसे जो है वो पेगासस spyware के जरिए जो है भारत के पत्रकारों, जजों और विपक्षी नेताओं को नेताओं की फ़ोन हैकिंग हो रही थी। ऐसा जो आ, कई मीडिया संस्थानों ने मिलकर जो है दुनिया भर की ये रिपोर्ट जारी किया है, जिसमें दुनिया भर के अलग अलग देशों के भी पत्रकारों की इसमें जासूसी हो रही थी और भारत के भी चालीस पत्रकारों की जासूसी हो रही थी। इसमें बताया गया, हमने आपको पहले ही बताया कि Hindustan Times, the Hindu, India Today, Indian Express और नेटवर्क अठारह अठारह के लोगों का जो है इसमें जासूसी हो रही थी पत्रकारों के। किन पत्रकारों का नाम प्रमुख है उनका भी नाम ले लेते हैं। शिशिर गुप्ता, सिद्धार्थ वरदराजन, एम के वेणु, सुशांत सिंह, रोहिणी सिंह, मुजमिल जलील, रितिका चोपड़ा, स्वाति चतुर्वेदी जैसे लोगों लोग जो हैं उन्होंने जो है इसमें उन, उनकी जो है जासूसी हो रही थी। Seventeen international media groups including the Guardian and the Washington Post led the investigation to how Pegasus was used to illegally extract messages and information from the phones of journalists, politicians and activists. इसमें सत्रह मीडिया ग्रुप जो शामिल थे, the guardian, Washington post, ये लोग शामिल थे और इन लोगों ने ही ये खुलासा किया है और भारत में the wire जो है इसमें शामिल है। और इस मसले पर जो है सरकार ने भी अपनी सफाई दी है। सरकार ने कहा है कि सरकार ने कोई भी जो है जासूसी का काम जो है, फ़ोन टेपिंग का काम कुछ भी इसमें इलीगल तरीके से नहीं किया, जो किया भी है वो जो है एक नियम के अनुसार किया गया है। ये the Hindu the Hindu के आठवें पन्ने पर ये एक खबर थी। तो चलते हैं अब द हिंदू अखबार के हम एडिटोरियल पन्ने की तरफ। एडिटोरियल पन्ने पर लिखा गया है, leaving the past behind behind Afghanistan neighbour must help it to protect the democratic gains of last two decades. दरअसल जो अफगानिस्तान में पिछले दो दशक से जो वहाँ पर लोकतंत्र की बहाली थी, जो इस वक्त वहाँ पर अफगानिस्तान में जो स्थिति बनी हुई है तालिबान और अफगानिस्तान के बीच लड़ाई लड़ाई पर, उस पर ये लेख है और कहा गया है कि अफगानिस्तान के जो पड़ोसी हैं उन्हें जो मिलकर जो है अफगानिस्तान अफगानिस्तान को मदद करनी चाहिए और वहाँ पर शांति बहाली करने की दिशा में कदम बढ़ाना चाहिए। और दरअसल इसमें उस उन बातों का भी जिक्र किया गया है जो कल जो वहाँ पर अभी हाल फिलहाल में दुशानबे और एस सी ओ में जो जहाँ अलग अलग देशों के फॉरेन मिनिस्टर मिले थे और उनमें जो बातचीत हुई है और उनमें उन बिना नाम लिए जो अफगानिस्तान में जो हिंसाएं हो रही है उन पर उनकी निंदा की बात भी का भी इसमें जिक्र किया गया है। अगली खबर जो अगली जो बात है एडिटोरियल पन्ने पर है वो एक लेखक निशी मनुथकरण ने लिखा है, a tolerant India can be majoritarian majoritarian में toleration और empirical plurality of cultures is not the same as conscious democratic project of multiculturalism. इन्होंने ये कहा है कि एक एक रिपोर्ट का इन्होंने जिक्र करते हुए प्यू रिसर्च सेंटर का, जिसमें कि प्यू रिसर्च सेंटर्स के कई लोगों ने ये माना है उस सर्वे में जो तीस हज़ार लोगों पर लगभग भारत में सर्वे किया गया था, जो हिंदू मुस्लिम शामिल थे, जिसमें बाईस हज़ार हिंदू और अन्य अलग अलग धर्मों के लोग जो है उनमें शामिल किया गया था। और उनमें अधिकतर लोगों का ये कहना था कि पचासी प्रतिशत हिंदुओं का ये कहना था कि वो आ, सभी धर्मों का सम्मान करके ही एक सही इंडियन हो सकते हैं। लेकिन उनमें से कई लोगों का ये भी मानना था कि वो आ, अपने धर्म में ही शादी करने या अपने ही बगल में पड़ोसी चाहते हैं। और ऐसे तमाम धर्म के लोगों ने ऐसा माना है कि उनके पड़ोसी अपने होने चाहिए या उन उनकी शादी जो है अपने धर्म में होनी चाहिए। अलग अलग धर्मों के लोगों ने कही है। ये उन्हीं आधार पर जो है एक लेख लिखा गया। अगली जो लेख है इसमें वो सुजीव साक्या ने लिखा है, a new chapter in Nepali quest for political stability, the Supreme Court orders offers some respite amidst the political uncertainty with lesson for Indian diplomacy too. दरअसल ये इन्होंने लिखा है कि नेपाल की राजनीति के लिए, नेपाल की राजनीतिक अस्थिरता के लिए जो है वो एक बहुत ही बेहतरीन कदम है। वहाँ के सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया जिसमें कि वहाँ के शेर बहादुर देवा को प्रधानमंत्री बनाने का, तो ये जो पॉलिटिकल अनसर्टनिटी जो थी वो वहाँ उतने दिनों से इस पर एक रोक लगी है और ये भारत के की जो कूटनीति है उनके लिए भी एक सीखने वाली बात है, ऐसा इन्होंने कहा है, ये उनका व्यू है। अब चलते हैं द हिंदू अखबार के इंटरनेशनल पन्ने की तरफ, उसमें क्या खबरें हैं। The international international पन्ने पर जो खबरें हैं इंडियन एक्सप्रेस the Hindu की, उसमें लिखा गया है Taliban leader seeks political settlement, Afghanistan will not let anyone pose any threat in other any other other country using its using its soils, Akhund Akhundzada. Taliban के जो सुप्रीम लीडर अखुंदजादा, उन्होंने कहा है कि वो भी चाहते हैं कि तालिबान भी चाहता है कि वो राजनीतिक के जरिए ही जो है वहाँ की समस्या का समाधान हो और युद्ध पर विराम लगे, राजनीतिक बातचीत के जरिए विराम लगे। उन्होंने तो ये बातें जो है तालिबान के सुप्रीम लीडर की तरफ से कही गई है और जो दोहा में बातचीत चल रही है वो दरअसल जारी रहेगी और ये उम्मीद भी जताई जा रही है कि बकरीद के मौके पर वहाँ जो है संघर्ष विराम रहेगा। अगली खबर जो है flood hits southern Germany as European toll rises to one hundred eighty four, rescue workers continue to clean up in Belgium. Europe में जो है वो भारी बाढ़ की वजह से वहाँ डेथ की संख्या जो है एक सौ चौरासी पहुँच गई है। साउथर्न जर्मनी जो है इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है और पूरे यूरोप में ये बाढ़ जो है वहाँ पर काफ़ी प्रभावित किया है। अगली खबर जो है इस पन्ने पर वो है Nepal's new P M wins confidence votes, Deuba says combating COVID nineteen will be the government's first priority. Sher Bahadur Deuba जिन्हें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है प्रधानमंत्री बनाया गया था, उन्होंने जो है अब विश्वास प्रस्ताव जो है जीत लिया है। उन्होंने कहा है कि उनके लिए जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो कोविड है। अगली अगली खबर इसमें कुछ और है, Johnson in quarantine ahead of Freedom Day. जो बोरिस जॉनसन हैं यू के के प्राइम मिनिस्टर, उन, उन वो जो हैं अब क्वारंटाइन में चले गए हैं। दरअसल वो अपने ही हेल्थ सेक्रेटरी के संपर्क में आने की वजह से वो और उनके फाइनेंस मिनिस्टर ऋषि सुनक जो हैं वो क्वारंटाइन में गए हैं। ये खबर है।
आप क्या सोचते हैं आज के अखबारों की खबरों पर? अपनी राय ज़रूर रखिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपको हमारा यूट्यूब चैनल पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि ये जानकारियाँ अधिकतर लोगों तक पहुँच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।